हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि जलने पर कौन सी क्रीम का इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ पे मैंने दो क्रीम का एग्जांपल लिया है, एक तो है Burnheal नाम से, दूसरी है सिल्वरेक्स नाम से। Burnheal नाम से जो आती है उसके अंदर सिल्वर नाइट्रेट प्रेजेंट होता है और chlorhexidine प्रेजेंट होता है। लेकिन जो सिल्वरेक्स नाम से आती है उसके अंदर silver sulfadiazine प्रेजेंट होता है और दूसरा chlorhexidine प्रेजेंट होता है। अब जो chlorhexidine साल्ट इसके अंदर भी प्रेजेंट है और इसके अंदर भी प्रेजेंट है। Burnheal में सिल्वर नाइट्रेट अलग है और जो सिल्वरेक्स है इसके अंदर silver sulfadiazine है। एक्चुअल में सिल्वर नाइट्रेट से ही silver sulfadiazine बनाया जाता है, ठीक है। जो ये सिल्वर नाइट्रेट है इसी से silver sulfadiazine को सिंथेसाइज किया जाता है। सिल्वर नाइट्रेट के अंदर जब सल्फाडायजीन मिलाया जाता है तो उससे silver sulfadiazine बनता है, ठीक है। तो जो प्रॉपर्टी सिल्वर नाइट्रेट रखता है वही प्रॉपर्टी silver sulfadiazine भी रखता है। सिल्वर नाइट्रेट एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी रखता है और जो सल्फा silver sulfadiazine है उसके पास भी एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी होती है। तो कहने का मतलब ये है कि आपको केवल क्रीम के ऊपर ये साल्ट देखने हैं, ब्रांड नेम कुछ भी हो सकता है, लेकिन आपको जो ये साल्ट है ये देखने हैं। वहाँ पे साल्ट या तो आपको सिल्वर नाइट्रेट chlorhexidine मिलेगा या फिर silver sulfadiazine और chlorhexidine मिलेगा। ये जो साल्ट हैं ये जलने पर यूज किए जाते हैं। कई बार आपको ये chlorhexidine नहीं मिलेगा, केवल सिल्वर नाइट्रेट मिलेगा। तो इसका इस्तेमाल भी कब किया जाता है, जलने पर ही किया जाता है। तो साल्ट से आप पहचान सकते हो किसी भी क्रीम को कि ये क्रीम जलने पर यूज की जाएगी या नहीं की जाएगी, ठीक है। इससे आपको आइडिया लग जाएगा। ओके, तो यूज़ तो मैंने क्या बताया कि जलने पर इसका इस्तेमाल किया जाता है। अब जलने पर क्या हो सकता है, इन्फेक्शन होने का खतरा होता है। तो इन्फेक्शन होने से भी ये जो क्रीम्स हैं ये बचाती हैं, क्योंकि इनके अंदर जो ये सिल्वर नाइट्रेट और silver sulfadiazine है ये बैक्टीरिया को क्या कर देती हैं, किल कर देती हैं, जिसकी वजह से जो ये घाव है या फिर ये जलने का जो ये निशान है ये इन्फेक्शन से बचा रहता है, ठीक है। जो इन्फेक्टियस माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं उनको भी ये किल करने का काम करती हैं और जो ये जला हुआ निशान है, जो जला हुआ स्थान है उसको हील करने का भी ये काम करती हैं, ठीक है। तो ये हो गया इसका यूज और इन साल्ट के बारे में भी मैंने आपको बता दिया है, ठीक है। अब बात करते हैं साइड इफ़ेक्ट की कि क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकते हैं। साइड इफ़ेक्ट आपको क्या-क्या देखने को मिल सकते हैं, देखिए इचिंग यानी कि खुजली हो सकती है, इरिटेशन हो सकती है या फिर बर्निंग सेंसेशन महसूस हो सकती है, ठीक है। मान लिया, देखिए हल्के फुल्के तो ये देखने को मिल सकते हैं, हल्की फुल्की इचिंग हो सकती है, हल्की फुल्की इरिटेशन हो सकती है, हल्की फुल्की बर्निंग सेंसेशन हो सकती है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। हल्की फुल्की हो तो कोई दिक्कत नहीं है, आप लगाते रहो। अगर बहुत ज़्यादा ये देखने को मिल रही है तो तुरंत ही आपको इस क्रीम को बंद कर देना है और डॉक्टर से कंसल्ट कर देना करना है, ठीक है। तो ये थी आज की वीडियो के अंदर मैंने बताया आपको कि जलने पर कौन सी क्रीम इस्तेमाल की जाती है। I hope आपको समझ में आया होगा। आज की वीडियो में इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।